नमस्कार, मैं सुष्मिता मिश्रा, आप देख रहे हैं four P M news network. Bhajpa शासित uttar pradesh में yogi adityanath सरकार पर यादव और मुस्लिमों के प्रति पूर्वाग्रह का आरोप और भी गंभीर हो गया है। दैनिक भास्कर ने खबर दी है कि मुरादाबाद को छोड़कर बाकी उपचुनाव वाले इलाकों से यादव और मुस्लिम अफसरों को योगी सरकार हटा रही है। योगी सरकार का मानना है कि लोकसभा चुनाव में यादव और मुस्लिम अफसरों ने मिलकर भाजपा को हरा दिया है। यूपी में दस सीटों पर उपचुनाव को लेकर भाजपा के अंदर भी राजनीति गरमाई हुई है। डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य की अगुवाई में असंतुष्ट गुट ने लोकसभा चुनाव में राज्य में मिली करारी हार के लिए योगी को जिम्मेदार ठहराते हुए हटाने की मुहिम भी चला दी है। मीडिया रिपोर्टों में कहा गया है कि भाजपा आलाकमान यानी मोदी शाह ने असंतुष्टों को उपचुनाव के नतीजे आने तक रुकने को कहा है। इस बीच योगी ने अपने राजनीति को आगे बढ़ाते हुए खुद को कट्टर हिंदू नेता के रूप में स्थापित करने की मुहिम तेज कर दी है।
की जो गोमती नगर की घटना है, उस घटना में भी हम लोगों ने जवाबदेही तय की है। उसके अपराधियों की सूची भी मेरे पास आई है। ये अपराधी हैं, पहला अपराधी है पवन यादव, दूसरा अपराधी है मोहम्मद अरबाज। ये सद्भावना वाले लोग हैं, यानी सद्भावना, अब इनके लिए सद्भावना ट्रेन चलाएंगे, इनके लिए बुलेट ट्रेन चलेगी, चिंता मत करो। आप उस बुलेट ट्रेन की तैयारी की जा रही है। और इसीलिए महिला सुरक्षा हमारे लिए सर्वोच्च महत्व रखता है। हमने इस बात को पहले दिन कहा है, कोई खिलवाड़ करेगा तो उसका खामियाजा भुगतेगा। हम लोगों ने इस बार इस बारे में हम लोगों ने आश्वस्त किया एक एक बेटी को, एक एक बहन को हम लोगों ने इस बात के लिए आश्वस्त किया है। और मैं फिर इस बात को कह सकता हूं, इस घटना को हमने गंभीरता से लिया है और गंभीरता से लेने का परिणाम है पूरी चौकी को सस्पेंड किया है, इंस्पेक्टर को सस्पेंड किया है, डिप्टी एस पी, एडिशनल S P और डी सी पी, इन सबको वहां से चेंज करके इनके खिलाफ भी कार्रवाई हमने प्रारंभ की है।
ये वीडियो पिछले दिनों यूपी विधानसभा में मुस्लिमों पर अप्रत्यक्ष तंज करते हुए उन्हें सद्भावना वाला बताया था। उन्होंने कहा था कि सद्भावना वालों के लिए वो बुलेट ट्रेन चलाएंगे। विधानसभा में उस समय लखनऊ के अकबरगंज में एक पूरी बस्ती को बुलडोजर से गिराने और नाजूल भूमि पर बहस हो रही थी। योगी अपने मुस्लिम यादव विरोधी बयानों के लिए जाने जाते हैं, लेकिन लोकसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद सिर्फ योगी की ही नहीं भाजपा की भी खींच भी बढ़ गई है। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में बासठ सीटें जीतने वाली भाजपा इस बार यूपी में महज तैंतीस सीटों पर ही सिमट गई। इसका असर देश की राजनीति पर पड़ा। भाजपा केंद्र में अपने दम पर सरकार बनाने में नाकाम रही, तब उसने जे डी यू और टी डी पी की मदद से सरकार बनानी पड़ी। उसके बाद से मोदी सरकार को कई फैसले वापस लेने पड़े। सी एम yogi adityanath को Ayodhya की मिल्कीपुर विधानसभा और अंबेडकर नगर की कटहरी विधानसभा की जिम्मेदारी मिली है। दो हज़ार बाईस में ये दोनों सीटें सपा ने जीती थी। कटहरी से लालजी वर्मा विधायक चुने गए थे, जबकि मिल्कीपुर से अवधेश प्रसाद जीते थे। लेकिन अब दोनों सपा विधायक सांसद बन गए हैं। एस सी कोटे की इन दोनों सीटों पर कमल खिलाने की जिम्मेदारी सी एम योगी को सौंपी गई है। मिल्कीपुर सीट के राजनीतिक अस्तित्व में आने के बाद से भाजपा ने इस पर केवल दो बार जीत हासिल की है, एक बार सन उन्नीस सौ इक्यानवे में और दूसरी बार दो हज़ार सत्रह में। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में भाजपा केवल एक बार कटेहरी सीट जीतने में सफल रही। ये दोनों सीटें yogi adityanath ने चुनौती के तौर पर ली है। दरअसल फैजाबाद लोकसभा सीट भाजपा Ayodhya में भव्य मंदिर बनाने के बाद भी हार गई, लेकिन Ayodhya की हार के लिए सीधे मुख्यमंत्री को जिम्मेदार ठहराया गया। यही वजह है कि मिल्कीपुर यानी Ayodhya विधानसभा उपचुनाव में जीत दर्ज करवाकर योगी तमाम आरोपों का जवाब देना चाहते हैं। जो असंतुष्ट भाजपाई उनके ऊपर आरोप लगा रहे हैं, वो डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य, ब्रजेश पाठक और कुछ विधायक ने योगी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। यूपी की राजनीति में इस घटनाक्रम से यह साफ हो गया है कि कुल मिलाकर yogi adityanath अब अपनी कुर्सी के लिए अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। उपचुनाव होने तक yogi adityanath की कुर्सी सलामत है। केशव प्रसाद मौर्य और ब्रजेश पाठक उपचुनाव के नतीजों का इंतजार कर रहे हैं। yogi adityanath अगर Ayodhya, मिल्कीपुर और कटहरी की बाजी हारते हैं तो इस्तीफा देने के अलावा उनके पास कोई रास्ता नहीं होगा। यही वजह है कि उन्होंने खुद को आर एस एस की चाहत के अनुरूप कट्टर हिंदू नेता के रूप में स्थापित करना शुरू कर दिया है। तमाम मीडिया रिपोर्टों में बार बार कहा जा रहा है कि मोदी के हटने के बाद yogi adityanath ही पी एम बनेंगे, क्योंकि वो संघ की पसंद है। योगी को यूपी का सी एम भी मोदी ने आर एस एस के दबाव में बनाया था। फिलहाल इस वीडियो के बारे में आप क्या सोचते हैं? आपको क्या लगता है कि अगर मिल्कीपुर सीट yogi adityanath की वजह से बी जे पी जीतती है तो क्या उनकी सीट बरकरार रहेगी? फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे के लिए आप देखते रहिए four P M news network. Channel को Subscribe करिए, लाइक करिए, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं सुष्मिता, नमस्कार।